साहू कलासेश चैनल पर आपका स्वागत है लाल कलर का सब्सक्राइब बेटन दिख रहा होगा दबा दीजे उसके बाद बेल आइकान दिखेगा उसे दबा दीजे ताकि सभी वीडियो की जानकरिश्टनी समय पर प्राप्त कर सकें सहायक विज्यान प्रयोक साला का रिजल ज इच्छाक हो तो उसमें कुछ-कुछ पॉसिबिलिटी और अन्य भी रहेंगे फिर भी हम एक समान या अनुमान यहां लगा सकते हैं कि कितने रेंग तक सेलेक्शन हो सकता है क्यूंकि आप पोस्ट देख सकते हैं कि अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में आप पहले यह देख ल नहीं है क्योंकि सभी केंडिडेट्स ने लगभग सभी केंडिडेट्स ने सभी जीलों में सभी ई और टी में अपलाई किया है बहुत कम लोग हैं जो या तो टी में अपलाई नहीं किये या सभी जीलों में अपलाई नहीं किये ऐसे संख्या में बहुत कम है इसलिए जो र rank है क्योंकि बहुत सारे candidates सभी जिलों में apply नहीं किये थे खास-खास जिलों में apply किये थे इस करण ऐसा अंतर देखने को मिल रहा है लेकिन जो selection होगा वो हो जाएगा ट्रिक्ट वाइज क्योंकि जो merit list बनेगी वो district wise बनेगी लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप सिर्फ एक जिले के लिए ही count हो रहे हैं आप सभी जिलों के लिए count होंगे जहां जहां आपने apply किया था अब आगे देखने वाली बात होगी किस तरह से counseling होगा इसमें आप सभी ज जिले wise merit जड़ी हुआ है तो यह जिले level पे ही इसका counseling होगा होने की संभावना है आल ओवर देखा जाए सभी district का मिलाका मिलाकर इस हमवर्ग में तो 289 post है general मतलब की unreserved post के लिए और 86 है OBC के लिए और अन्य category के लिए भी आप देख सकते हैं तो इसमें आप मान के चलिए कि 461 या 450 के आज़ पास आपका UR rank है overall rank है इस संभावर्ग में तो आप सुरक्षित मान के चलिए अपने आपको अगर आप OBC category से हैं तब 450 या 450 के आज़ पास आपका rank है OBC category के हो overall rank की बात कर रहा हूँ मैं 460 450 नेकिन हो आप OBC category तो आपका chance रहेगा selection का इसको मान के चलिए 500 तक अगर rank है तब भी आप कुछ कुछ chances है ये समझ कर चलिए guarantee नहीं है लेकिन chances रहेंगे 500 rank तक overall OBC category वाले बंदे का इसी तरह से अन्य category का भी उनके जो नंबर है उस अधार पर उनका भी chance रहेगा OBC का तो आप 500 450 से 500 के बीद जिनका rank है और rank और वो OBC non criminal वाले हैं तो उनका जो selection का chances बना रहेगा ये है analysis मेरा और आप इस पे देखते जाए आगे क्या का होता है ये अनुमान है और ये कई चीजों पर ये भी depend करता है क्योंकि यहां से कुछ आगे भी जा सकते हैं अगले post में इसको छोड़कर और कुछ हो सकते हैं जोईन ही ना करें ऐसे ही एक्जाम देते हैं experience के लिए तो और कुछ हो सकते हैं eligible ही ना हो तो इसमें वैसे not eligible वाले इसमें कम होंगे क्योंकि ये तो श्रीप 12-based science वालों के लिए था फिर भी कुछ age limit cross करके भी दिये हो या कुछ औ और निवासी ना हो इस तरह कभी कुछ matter हो सकता है तो देखने वाली बात होगी आगे तो आप उसी तरह से टी समर्ग में देख सकते हैं तो 90 है और उधर जो है वो है चम्वाल इस तो इसमें भी मान के चलिए कि आपका आप मान के चलिए इसमें भी 200 रेंग तक और आल जो ह होगा आपका 300 मर्ग में तो आप सेलेक्शन के लिए उमीद बना सकते हैं कि हो जाएगा ओबी सी केटिगरी के हैं तो और अन्य एस्टी एस्टी और अन्य जो भी केटिगरी उनका भी उनके अनुसार जो नंबर होता है उस अधार पर उनका भी चांस रहेगा उसके बारे मे अलग से वीडियो में अनलीसिस करके बता दूँगा अगर आप कमेंट्स में इसके बारे में लिखें कि बताया जाया अन्य केटिगरी के लिए भी तो यह अभी मैंने ओबी सी के लिए बताया जो और राल रेंक उनका हो और वो ओबी सी के हो तो उनका इस तरह का चांस बनन झाल झाल